हेलो बच्चों आओ पढ़ते हैं कहानी हार की जीत अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर करें हार की जीत मा को अपने बेटे और किसान को अपने लहला हाते खेट देख कर जो आनंद आता है वही आनंद बाबा भारती को अपना घोड़ा देख कर आता था भगवत भजन से जो समय बचता वह घोड़े को अरपन हो जाता वह घोड़ा बड़ा सुन्दर था बड़ा बलवान उसके जोड़ का घोड़ा सारे इलाके में ना था बाबा भारती उसे सुल्तान कहकर पुकार अपने हाथ से खर हरा करते खुद दाना खिलाते और देख देखकर प्रसंद होते थे उन्होंने रुप्या माल असबाब जमीन आदी अपना सब कुछ छोड़ दिया था यहां तक कि उन्हें नगर की जीवन से भी ग्रिना थी अब गाउं से बाहर एक छोटे से मंदिर में रहते हैं और भगवान का भजन करते थे मैं सुल्तान के बिना नहीं रह सकूंगा उन्हें ऐसी भ्रांती सी हो गई थी वे उसकी चाल पर लट्टू थे कहते ऐसे चलता है जैसे मौर घटा को देखकर नाच रहा हो जब तक संधिया समय सुल्तान पर चड़कर आठ दस मील का चक्कर ना लगा लेते उन्हें चैन ना आता खड़क सिंग इस इलाके का प्रसिद्ध डाकू था लोग उसका नाम सुनकर कांपते थे होते होते सुल्तान की कीर्टी उसके कानों तक भी पहुँची उसका हृदय उसे देखने के लिए अधीर हो उठा एक दिन वह दोपहर के समय बाबा भारती के पास पहुचा और नमस्कार करके बैठ गया बाबा भारती ने पूछा खड़क सिंग क्या हाल है खड़क सिंग ने सिर जुका कर उत्तर दिया आपकी दया है कहो इधर कैसे आ गए सुल्तान की चाह खीच लाई विचित्र जानवर है देखोगे तो प्रसन हो जाओगे मैंने भी बड़ी प्रशंसा सुनी है उसकी चाल तुम्हारा मन मोह लेगी कहते हैं देखने में भी बहुत सुन्दर है क्या कहना जो उसे एक बार देख लेता है उसके हिर्दय में उसकी चवी अंकित हो जाती है बहुत दिनों से अभिलाशा थी आज उपस्तित हो सका हूँ बाबा भारती और खड़क सिंग दोनों अस्तबल में पहुँचे बाबा ने घोड़ा दिखाया घमन्ड से खड़क सिंग ने घोड़ा देखा आश्चर्रे से उसने सैकड़ो घोड़े देखे थे परन्तु ऐसा बांका घोड़ा उसकी आँखों से कभी न गुजरा था सोचने लगा भाग्य की बात है ऐसा घोड़ा खड़क सिंग के पास होना चाहिए था इस साधों को ऐसी चीजों से क्या लाब कुछ देर तक आश्चर्रे से चुपचाप खड़ा रहा उसके पश्चात उसकी हिर्दय में हलचल होने लगी बालकों कीसी अधीरता से बोले परन्तु बाबा जी इसकी चाल न देखी तो क्या बाबा भारती भी मनुश्य ही थे अपनी चीज की प्रशंसा दूसरों के मुख से सुनने के लिए उनका हृदय भी अधीर हो गया गोड़े को खोल कर बाहर लाएं और उसकी पीट पर हाथ फेरने लगे एका एक उचक कर सवार हो गये गोड़ा हवा से बाते करने लगा उसकी चाल को देखकर खड़क सिंग की हिर्दर पर साप लोट गया वह डाकू था और जो वस्तु उसे पसंद आ जाए उस पर वह अपना अधिकार समझता था उसके पास बहुबल था आदमी थे और बेरहमी थी जाते जाते उसने कहा बाबा जी मैं ये गोड़ा आपके पास ना रहने दूँगा बाबा भारती डर गए अब उन्हें रात की नींद ना आती सारी रात अस्तबल की रखवाली में कटने लगी प्रतिक्षन खड़क सिंग का भै लगा रहता परन्तु कई मास पीद गए और वह न आया यहां तक की बाबा भारती कुछ असावधान हो गए और इस भै को स्वपने के भै की नाई मिध्या समझने लगे संध्या का समय था बाबा भारती सुल्तान की पीट पर सवार होकर गूमने जा रहे थे उस समय उसकी आँखों में चमक थी मुख पर प्रसंता थी कभी घोडे के शरीर को देखते कभी उसके रंग को और मन में फूले न समाते थे सहसा एक और से आवाज आई ओ बाबा इस कंगाल के सुनते जाना आवाज में करुना थी बाबा ने घोडे को रोक लिया देखा एक अपाहिज वरिक्च की चाया में पड़ा कराह रहा है बोले क्यों तुम्हें क्या कस्ट है अपाहिज ने हाथ जोड़ कर कहा बाबा मैं दुखी आ रहा हूँ मुझ पर दया करो रामा वाला यहां से तीन मिल है मुझे वहां जाना है गोडे पर चढ़ा लो परमातमा भला करेगा वहां तुम्हारा कौन है दुर्गा गरत दुर्गा दत्वैध का नाम आपने सुना होगा मैं उनका सौतेला भाई हूँ बाबा भाती ने गोडे से उतर कर अपाहिज को घोडे पर सवार किया और स्वयम उसकी लगाम पकड़ कर धिरे धिरे चलने लगे सहसा उन्हें एक जटका सा लगा और लगाम हाथ से चूट गई उनके आश्चर्य का ठिकाना ना रहा जब उन्होंने देखा कि अपाहिज घोडे की पीट पर तन कर बैठा है और घोडे को दोडाए लिए जा रहा है उनके मुकसे भैं विसमे और निराशा से मिली हुई चीक निकल गई वह अपाहिज धाकू खडक सिंग था बाबा भारती कुछ देर तक चुप रहे और कुछ समय पश्चात कुछ निश्चय करके पूरे बल से चिला कर बोले ज़रा ठहर जाओ खडक सिंग ने यह आवाज सुनकर घोडा दोक लिया और उसकी गर्दन पर प्यार से हाथ फेटते हुए कहा बाबा जी यह घोडा अब ना दूगा परन्तु एक बात सुनते जाओ खडक सिंग ठहर गया बाबा भाती ने निकट जाकर उसकी ओर ऐसी आखों से देखा जैसे बकरा कसाई की ओर देखता है और कहा यह घोडा तुम्हारा हो चुका है मैं तुमसे इसे वापस करने के लिए ना कहूंगा परन्तु खडक सिंग केवल एक प्रातना करता हूँ इसे अस्विकार ना करना नहीं तो मेरा दिल तूट जाएगा बाबा जी आग्या कीजे मैं आपका दास हूँ केवल यह घोडा ना दूँगा अब घोडे का नाम न लो मैं तुमसे इस विशय में कुछ न कहूंगा मेरी प्रातना केवल यह है कि इस घटना को किसी के सामने प्रकटना करना खडक सिंग का मुह आश्चर से खुला रह गया उसे लगा था कि उसे घोडे को लेकर वहां से भागना पड़ेगा परन्तु बाबा भारती ने स्वयम उसे कहा कि इस घटना को किसी के सामने प्रकटना करना इससे क्या प्रयोजन सिध्ध हो सकता है खडक सिंग ने बहुत सोचा, बहुत सिर मारा परन्तु कुछ समझ न सका हार कर उसने अपनी आखे बाबा भारती के मुख पर गड़ा दी और पूछा बाबा जी इसमें आपको क्या डर है सुनकर बाबा भारती ने उत्तर दिया लोगों को यदि इस घटना का पता चले तो वे किसी गरीब पर विश्वास न करेंगी दुनिया से विश्वास उठ जाएगा यह कहते कहते उन्होंने सुल्तान की ओर से इस तरह मूँ मोड लिया जैसे उनका उससे कभी कोई संबंध ही ना रहा हो बाबा भारती चले गए परन्तो उनकी शब्द खड़क सिंग के कानों में उसी प्रकार गुंज रहे थे सोचता था कैसे उचे विचार है कैसा पवित्र भाव है उन्हें इस गोडे से प्रेम था इसे देखकर उनका मुख फूल की नाई खील जाता था कहते थे इसके बिना मैं रह न सकूँगा इसकी रखवाली में वे कई रात सोई नहीं बजन भक्ती ना कर रखवाली करते रहे परन्तु आज उनके मुख पर दुख की रेखा तक दिखाई ना पड़ती थी उन्हें केवल यह ख्याल था कि कहीं लोग गरीबों पर विश्वास करना ना छोड़ दे रात के अंधिरे में खड़क सिंग बाबा भाती के मंदिर में पहुचा चारो ओर सननाटा था आकाश में तारे टिम्टिमा रहे थे थोड़ी दूर पर गाउं के कुट्ते भौक रहे थे मंदिर के अंदर कोई शब्द सुनाई न देता था खड़क सिंग सुल्तान के बाग पकड़े हुए था वर धीरे धीरे अस्तबल के फाटक पर पहुचा फाटक खुला पड़ा था किसी समय वहां बाबा भाती स्वेम लाठी लेकर पहरा देते थे परन्तु आज उन्हें किसी चोरी किसी डाके का भेना था खड़क सिंग ने आगे बढ़कर सुल्तान को उसके स्थान पर बान दिया और बाहर निकल कर सावधानी से फाटक बंद कर दिया उस इस समय उसकी आँखों में पस्चाताप के आंसू थे रातरी का तीसरा पहर बीच चुका था चौथा पहर आरंभ होते ही बाबा भाती ने अपनी कुटिया से बाहर निकल ठंडे जल से स्नान किया इसके पस्चात इस प्रकात जैसे कोई स्वपन में चल रहे हो उनके पाउं अस्तबल की ओर बढ़े परंतो भाटक पर पहुँचकर उनको अपनी भूल प्रतीत हुई साथ ही घोर निराशा ने पाउं को मन मन भर का भारी बना दिया वे वहीं रुग गये घोडे ने अपने स्वामी के पाउं की चाप को पहचान लिया और जोर से हिन हिनाया अब बाबा भारती आश्चर्य और प्रसंता से दोड़ते हुए अंदर गुसें और अपने घोडे के गले से लिपटकर इस प्रकार रोने लगे मानो कोई पिता बहुत दिन से बिछड़े पुत्र से मिल रहा हो बार बार उसकी पीच पर हाथ फेरते बार बार उसके मुह पर थपकिया देते और कहते थे अब कोई गरीबों की सहायता से मुह ना मोडेगा थोड़ी देर के बाद जब वह अस्तबल से बाहर निकले तो उनकी आँखों से आसु बह रहे थे ये आसु उसी भूमी पर ठीक उसी जगा गिर रहे थे जहां बाहर निकलने के बाद खड़क सिंग खड़ा होकर रोया था दोनों के आसुओं की उस भूमी की मिट्टी पर परंपर मेल हो गया सुदर्शन